कादर खान और अमिताभ बच्चन किसी फ़िल्म की शूटिंग कर रहे थे साथ में। तो कादर खान उधर से आए अमिताभ बच्चन को ढूंढते हुए, अरे अमित कहाँ है, अमित कहाँ है, अमित कहाँ है? तो मैनेजर टकरा गया अमिताभ बच्चन का, बोले, आए अमित अमित किसको बोल रहे हैं आप? सारे लोग उनको सरजी बोलते हैं। तो कादर खान ने लपेट झाड़ दिया उसको और इतने में अमिताभ बच्चन आ भी गए थे। कादर खान को बुरा इस बात का लगा कि अमिताभ बच्चन ने यह सारा कॉन्वर्सेशन सुना और फिर भी अपने मैनेजर को कुछ नहीं बोला। उस दिन से कादर खान ने तय कर लिया कि अमिताभ बच्चन के साथ मैं काम नहीं करूँ। लेकिन समय का पलड़ा देखो कैसे घूमा। 1985 में मर्द मूवी आई थी अमिताभ बच्चन की, वो आखिरी हिट मूवी थी अमिताभ बच्चन की, आखिरी उस टाइम पे। उसके बाद एक के बाद एक डिजास्टर, डिजास्टर समझते हो ना, फ्लॉप नहीं डिजास्टर, जो अपना खर्चा भी नहीं निकाल पाई ऐसी ऐसी मूवीज 1985 से लेकर बाद में अपना प्रोडक्शन कंपनी खोला एबीसीएल, वो भी जबरदस्त फ्लॉप, कर्जे में आ गया। हालत यह हो गई कि अपने घर में काम करने वाले लोगों को सैलरी देने तक का पैसा नहीं है, 500 रुपया नहीं, ये अपने उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा है। यश चोपड़ा ने बाद में सिफारिश लगाई और उसका बेटा आदित्य चोपड़ा एक फिल्म बना रहा था, नाम था मोहब्बतें। यश चोपड़ा की सिफारिश पर अमिताभ बच्चन को आदित्य चोपड़ा की फिल्म में रोल मिला। और जब शूटिंग एक दिन चल रही थी तो अमिताभ बच्चन तो 9 बजे सुबह आ गए थे, 9 बजे का टाइम था। शाहरुख खान आए 12 बजे, 3 घंटे लेट। तो अमिताभ बच्चन ने आदित्य चोपड़ा को कहा, भैया शाहरुख को कुछ समझाओ, ये क्या तरीका है, 3 घंटे लेट आया है। तो आदित्य चोपड़ा ने क्या कहा, शाहरुख अमिताभ बच्चन को ध्यान से सुनना। आदित्य चोपड़ा ने कहा, सर आपको मैंने लिया है अपने पापा की सिफारिश पर, आप इस फिल्म में थे भी नहीं, इस फिल्म में मैं बोमन ईरानी को लेने वाला था, तो यह फिल्म आपका है नहीं, यह फिल्म है शाहरुख खान का, तो आपको शाहरुख खान के टाइमिंग के अकॉर्डिंग ही काम करना पड़ेगा। एक टाइम था वो महानायक, उस वक्त बिग बी, आज के टाइम में यह सुनना पड़ रहा। 2000 में किसी तरीके से केबीसी में एंट्री मिली, केबीसी कौन बनेगा करोड़पति, और 2000 में वो टाइम चलता था जब फिल्म स्टार ना टीवी पे आना नहीं चाहते थे, टीवी पे किसी सीरियल में काम नहीं करना चाहिए, छोटा समझा जाता था टीवी, अरे बहुत तुच्चा काम, इस पे नहीं जाना। उस टाइम में ऐसा था। और उस टाइम में वो आदमी जो टॉप के बाद टॉप बिग बी एक सुपरस्टार बन चुका था, वो आदमी गिरने के बाद टीवी पे भी काम करना शुरू किया केबीसी। और वही केबीसी था, ध्यान देना, वही केबीसी था जो उसको वापस ऊपर अपने शीर्ष पर ले जाने में सबसे बड़ा मददगार साबित हुआ। तभी तो कहते हैं जो आदमी शून्य से शीर्ष पर गया और शीर्ष पर ही पर ही इतने सालों तक बरकरार रहा, वो नायक हुआ, यानी शाहरुख खान। और जो आदमी शून्य से शीर्ष और शीर्ष से शून्य और वापस शीर्ष पर, वो आदमी महानायक हुआ, यानी अमिताभ बच्चन। इसलिए मैं इन दोनों से बहुत सीखता हूं। इन दोनों में से मैं किसी का भी फैन नहीं हूं, ना शाहरुख खान का ना अमिताभ बच्चन का, लेकिन इनकी कामयाबी और इनके मेहनत के तौर तरीके का बहुत बड़ा फैन हूं।
और आज के टाइम में अमिताभ बच्चन की यह हैसियत है, रजना, रजनीकांत तक उनके पैर छूते हैं। रजनीकांत जानते हो ना कौन है? अरे फ़िल्म स्टार नहीं है वो सिर्फ़, साउथ का एक्टर सिर्फ़ नहीं है, वो साउथ का भगवान है। रजनीकांत का मंदिर बना हुआ है साउथ में। जिस दिन रजनीकांत की मूवी रिलीज़ होती है, छुट्टियाँ हो जाता है ऑफ़िस में। और वहाँ का कोई भी डायरेक्टर रजनीकांत को पिटते हुए नहीं दिखा सकता विलन से, मार खाते हुए, मरते हुए नहीं दिखा सकता। अगर कुछ फ़िल्मों में ऐसा हुआ तो भैया उसके पर्दे वर्दे जल गए सिनेमा और सिनेमा में कूट काट दिया उन लोगों ने। यह रुतबा है रजनीकांत का, और वो रजनीकांत अमिताभ बच्चन के पैर छूता है और बड़ी भरी स्टेज पर पैर छूता है। महानायक ऐसे नहीं बनते सर, ऐसे नहीं बनते। और यहाँ छोटी सी समस्या आते ही, सर मेरे से होगा नहीं, अब लग रहा है मेरी किस्मत खराब है, मेरे से नहीं हो पाएगा, कुछ और दूसरा काम ढूंढना पड़ेगा। अरे तुम कहीं भी चले जाओ, अगर तुम्हारा एटीट्यूड ऐसा है तो हर जगह पिटोगे, हर जगह पिटोगे। दुनिया में कामयाबी को आदमी को कोई फ़ील्ड नहीं दिला सकती। ध्यान देना अभी जो कहना जा रहा हूँ, कोई भी फ़ील्ड, दुनिया का कोई भी फ़ील्ड, चाहे नौकरी कर लो, कोई दूसरा बिज़नेस कर लो, कोई दूसरा काम कर लो, कहीं भी चले जाओ, कोई फ़ील्ड आदमी को कामयाबी नहीं दिलाती। सर आदमी के काम करने का तरीका और मेंटल एटीट्यूड उसको कामयाबी दिलाता है। एक एग्जांपल दूँ, महमूद के बारे में जानते हो? पुरानी फ़िल्मों में कॉमेडियन आते थे सर, पुरानी फ़िल्मों में साइड रोल में आते थे वो, लेकिन अमिताभ बच्चन, राजेश खन्ना, राजेंद्र कुमार, इन लोगों से ज़्यादा फ़ीस उस साइड वाले एक्टर की हुआ करती थी, महमूद की। रोल है साइड, लेकिन पैसा वो मेन वाले से भी ज़्यादा लेता था। वो हाल ऐसा हो गया था, कोई मेन हीरो महमूद के साथ काम नहीं करना चाहता था। क्यों पता है महमूद के साथ काम करेंगे भैया ये भारी पड़ जाएगा हमारे रोल पे। मतलब इतना माहिर कलाकार था वो, ऐसा रुतबा छोड़ता था, ऐसी छाप छोड़ता था ऑडियंस में कि साला मेन हीरो साइड हो जाता था। मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूँ, रोल भले ही साइड हो, उसका फ़ील्ड भले ही साइड वाले काम का हो, लेकिन वो अपने काम में इतना माहिर था कि मेन रोल भी उससे सेकंड में आता था। फिर आप शाहरुख खान का एग्जांपल ले लो। शाहरुख खान ने अपना करियर नेगेटिव रोल से शुरू किया था, डर मूवी याद है, विलेन से शुरू किया था, और उसके बाद कई सारे नेगेटिव रोल्स किए, अंजाम, और कौन कौन सा नेगेटिव रोल किया उसने, बाजीगर, और उसके बाद भी आज सुपरस्टार है। नेगेटिव रोल होने के बावजूद उसको सबसे ज़्यादा फेम मिला, हीरो से ज़्यादा। अच्छा, डर में शाहरुख खान सब लोग जानते हैं, सनी देओल बहुत कम जानते हैं, हीरो जबकि सनी देओल था। बाजीगर में सिर्फ़ विलन था शाहरुख खान, शाहरुख खान बाजीगर। मैं आपको समझाना ये चाह रहा हूँ सर, कोई फ़ील्ड, कोई काम आदमी को कामयाबी नहीं दिलाता, आदमी का मेंटल एटीट्यूड और उसकी काबिलियत उसको काम दिलाती है।
सर यहाँ कुछ नहीं हो रहा, वहाँ ट्राई कर लेता हूँ, इधर कुछ नहीं होता उधर ट्राई कर लेता हूँ, इधर यहाँ पे लगता है मेरा कुछ नहीं होगा वहाँ चला जाता हूँ। तुम खाना बदोश रह करके पूरी जिंदगी खत्म कर दोगे, मर जाओगे, माँ बाप भी पछताएँगे किस नकले निकल्ले को मैंने पैदा कर दिया। ये मेंटल एटीट्यूड रहा तो। देखो बुरा मानने वाली बात नहीं, बुरा मत मानना मेरी बात का। और अगर बुरा मान रहे हो तो अच्छी बात है, बुरा लगना चाहिए, बुरे लगेगा तभी तो दिल हिलेगा, अंदर से कुछ करने का जो जज्बा आएगा। और मेरा पर्पस भी यही है। क्या करोगे यार, ऐसे ही नौटंकीबाजी करते रहोगे तो? कहते हैं खुद पर फोकस तब तक करो जब तक दुनिया तुम पर फोकस ना करने लग जाए।